नमस्कार दोस्तों, Vedic Knowledge चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे कि बड़े बुजुर्ग क्यों खाना खाने से पहले थाली के चारों तरफ पानी तीन बार छिड़कते थे। हिंदू धर्म एक ऐसा धर्म है जिसमें कई रीति रिवाज परंपराएं हैं जिसे लोग बहुत ही शालीनता के साथ मानते हैं। लेकिन आज की युवा पीढ़ी की बात करें तो वह इन रीति रिवाजों को नहीं मानते हैं। उन्हें लगता है कि यह सब अंधविश्वास है, इनका कोई फ़ायदा नहीं है। लेकिन आप ये बात नहीं जानते हैं कि कोई भी रीति रिवाज बनाया जाता है तो उसके पीछे कोई ना कोई फ़ायदा ज़रूर होता है। आपने भी अक्सर बड़े बुजुर्ग को खाना खाने से पहले थाली के चारों तरफ तीन बार पानी छिड़कते हुए देखा होगा। इस परंपरा को तमिलनाडु में परिश परिसेशनम और उत्तर भारत में चित्र आहुति के नाम से भी जानते हैं। मान्यताओं के अनुसार इस तर, इस तरह से वे देवी देवताओं के प्रति आदर प्रकट कर उनका आशीर्वाद प्राप्त करते हैं। कुछ लोग चित्र आहुति के समय मंत्रोच्चार भी करते हैं। योग और आयुर्वेद विशेषज्ञ रवि बताते हैं कि लोग इसे एक धार्मिक क्रिया मानते हैं, लेकिन यह उससे कहीं अधिक महत्वपूर्ण है। जानिए क्यों था ऐसा लोग करते थे। खाने से पहले चारों तरफ पानी छिड़कने का मतलब था कि पुराने समय में फर्श कच्ची होती थी और लोग ज़मीन पर बैठकर केले के पत्तों पर खाना खाते थे। अगर ज़मीन सूखी हो और कोई व्यक्ति वहां से गुजरे तो उनके चलने से उठी धूल पत्ते पर आ जाती थी और भोजन गंदा हो जाता था, जबकि थाली के आसपास पानी छिड़कने से वहां की धूल बैठ जाती थी और उड़ती नहीं थी। इस तरह भोजन सुरक्षित रहता था। इसी तरह पानी की वजह से कीड़े और ज़मीन पर चलने वाले जीव थाली में प्रवेश नहीं कर पाते थे। विशेषकर यह तकनीक रात में काफ़ी काम आती थी, क्योंकि तब लोगों को कम रोशनी की वजह से ज़मीन पर चलने वाले कीड़े मकोड़े दिखाई नहीं पड़ते थे। आपने ध्यान दिया होगा कि हमारे बड़े बुजुर्ग जब भी खाना खाते होंगे तो ज़मीन में ज़मीन पर आराम से पलथी मारकर बैठते हैं, उसके बाद ही खाना खाते हैं। इसके पीछे भी एक कारण है। ज़मीन पर बैठकर खाने से पीठ कई बार मुड़ती है, जिससे रक्त का प्रभाव प्रवाह और पाचन तंत्र सुचारू होता है। तो दोस्तों, यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करिए और शेयर करिए। और यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य इसे सब्सक्राइब कर हमसे जुड़ जाइए। धन्यवाद।